हाय फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं आप सभी का मैं अपने यूट्यूब चैनल में। Navodaya Vidyalaya Samiti की तरफ से ग्रुप सी और डी के पोस्ट पर यानी कि यहाँ पर ज़बरदस्त Vacancy आई हुई है 2022 की, बिल्कुल New Vacancy. आप देख रहे हैं थंबनेल में मैंने यहाँ पर डाल दिया है पूरा पोस्ट का नाम टोटल, और आगे मैं इसको करूँगा क्लियर पूरा। ज़बरदस्त Vacancy फ्रेंड्स आया हुआ है Navodaya Vidyalaya Samiti की तरफ से। ऑनलाइन आवेदन का जो लास्ट डेट है 10 फरवरी तक आप लोग आवेदन कर सकते हैं ऑनलाइन। इसका पूरी जानकारी आपको हम देने वाले हैं, पोस्ट वाइज क्या सिलेबस रहने वाला है, क्या एज क्वालिफिकेशन है, क्या से इसमें सैलरी वगैरह है, सब कुछ। बहुत दिनों के बाद ज़बरदस्त Vacancy आई हुई है, कोई भी अप्लाई कर सकता है, ऑल इंडिया जॉब है, ठीक है, ज़बरदस्त है, बिहार झारखंड सबके लिए है। तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिए और फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो LIKE कीजिए और SHARE जरूर कीजिएगा, ठीक है। और अभी तक नए हैं तो SUBSCRIBE करके प्रेस कर दीजिए बेल आइकन, ताकि आगे भी आपको इस तरह के ज़बरदस्त अपडेट मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स हम आ चुके हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर, जो कि Navodaya Vidyalaya Samiti की तरफ से जारी किया गया है, ठीक है। तो कुल जो है 31 पेज में पूरा यहाँ पर दिया गया है। तो जो जो इम्पोर्टेंट अपडेट है मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, बाकी आप फॉर्म भरने से पहले एक बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा। यहाँ देख रहे हैं रिक्रूटमेंट ड्राइव 21-22 वेरियस पोस्ट यहाँ पर दिया हुआ है। पोस्ट वाइज यहाँ देखिए, ये जो इतना जो पोस्ट है ये आपका हेडक्वार्टर या रीजनल ऑफिस के लिए है, बाकी इतना पोस्ट आपका जे एन वी यानी कि जवाहर नवोदय विद्यालय के लिए है, ठीक है। यहाँ पर देख रहे हैं कितना सारा पोस्ट निकला हुआ है, assistant commissioner, assistant commissioner administrator, assistant section officer, audit assistant, junior translator, junior engineer, stenographer, computer operator, junior secretariat assistant, multitasking staff MTS, बहुत सारे पोस्ट है। Female nurse staff, catering assistant, junior secretary assistant, electrician, plumber, lab attendant, mess helper, बहुत सारे पोस्ट हैं। तो यहाँ पर जो है देखिए पोस्ट का यहाँ पर दिया गया है कोड वाइज कुल जो यहाँ पर Assistant कमिश्नर के लिए कुल 5 पोस्ट है, Assistant कमिश्नर एडमिनिस्ट्रेशन के लिए 2 पोस्ट है, फीमेल Staff Nurse के लिए कुल 82 यानी कि 82 पोस्ट है, Assistant सेक्शन ऑफिसर के लिए <clears throat> कुल 10 पोस्ट है, ऑडिट Assistant के लिए कुल 11 पोस्ट है, जूनियर ट्रांसलेटर के लिए कुल 4 पोस्ट है, <clears throat> जूनियर Engineer सिविल के लिए 1 पोस्ट है, Stenographer के लिए कुल 22 पोस्ट है, <clears throat> Computer Operator के लिए कुल 4 पोस्ट है, कैटरिंग Assistant के लिए कुल 87 पोस्ट है, जूनियर सेक्रेटरी Assistant के लिए 8 पोस्ट, ये आपको ग्रुप सी हेडक्वार्टर के लिए है, ये ग्रुप सी जवाहर नवोदय विद्यालय के लिए कुल 622 पोस्ट है, बहुत ज़्यादा पोस्ट है इसके लिए। इलेक्ट्रीशियन प्लम्बर के लिए 273 पोस्ट, लैब अटेंडेंट के लिए 142 पोस्ट, मेस हेल्पर के लिए छः सौ उनतीस पोस्ट और MTS ग्रुप सी के लिए जो कि हेडक्वार्टर और रीजनल ऑफिस के लिए है, कुल तेईस पोस्ट यहाँ पर है। तो मैंने यहाँ पर सारे पोस्ट का बता दिया है और यहाँ पर <clears throat> सारे पोस्ट का जो है क्या क्वालिफिकेशन है यहाँ दिया गया है, क्या उसका सैलरी है, <clears throat> पे स्केल रहेगा, <clears throat> सब कुछ। तो आप जिस पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे आप देख लीजिएगा। जो इम्पोर्टेंट सब पोस्ट है मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। जैसे कि Staff Nurse के लिए सेकेंडरी एग्जाम यानी कि क्लास ट्वेल्व होना चाहिए या थ्री ईयर डिप्लोमा होना चाहिए साथ में, या बीएससी नर्सिंग होना चाहिए। <coughs> जूनियर ट्रांसलेटर के लिए मास्टर डिग्री होना चाहिए हिंदी या इंग्लिश में। जूनियर Engineer के लिए डिग्री होना चाहिए सिविल में या तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए सिविल में और तीन साल का एक्सपीरियंस रखा गया है। Stenographer के लिए ट्वेल्व पास होना चाहिए और अस्सी वर्ड पर मिनट होना चाहिए स्पीड। Computer Operator के लिए डिग्री होना चाहिए और स्किल होना चाहिए, कंप्यूटर का जानकारी होना चाहिए। जूनियर सेक्रेटरीट Assistant के लिए सीनियर सेकेंडरी सर्टिफिकेट यानी कि ट्वेल्व पास और यहाँ पर जो है पच्चीस वर्ड पर मिनट हिंदी में या तीस वर्ड पर मिनट अंग्रेजी में होना चाहिए टाइपिंग। बहुत सारे पोस्ट फ्रेंड्स देख लीजिएगा, उतना बताना संभव नहीं है। इलेक्ट्रीशियन के लिए यहाँ जो टेंथ पास होना चाहिए, आईटीआई में होना चाहिए। इलेक्ट्रीशियन आईटीआई में आपका जो लैब अटेंडेंट है टेंथ पास होना चाहिए और जो MTS है उसके लिए टेंथ पास होना चाहिए, ठीक है। बाकी जो एज की बात करें तो यहाँ पर छूट मिलेगा S C S T O B C को, बाकी सबका जो जनरल का है वो सत्ताईस साल तक है और किसी किसी का तीस साल तक है, ठीक है। मोड ऑफ सिलेक्शन जो है सीबीटी होगा और इंटरव्यू होगा, सीबीटी प्लस इंटरव्यू। और जो Computer Operator वगैरह है इस सब के लिए टेस्ट लिया जाएगा। जो एग्ज़ाम होगा उसका यहाँ सिटी दिया गया है, जो आपको सबसे नज़दीक में सिटी होगा आप उसको प्रेफरेंस में चुन सकते हैं। और यहाँ पर सारा पोस्ट का पोस्ट वाइज दिया गया है सिलेबस, क्या क्या सिलेबस रहेगा, ठीक है। इंटरव्यू किसके लिए होगा, किसके लिए क्या रहेगा, सब कुछ यहाँ पर दिया गया है। Stenographer के लिए देखिए यहाँ पर तीन पार्ट में एग्जाम होगा, स्किल टेस्ट भी होगा। उसके बाद Computer Operator के लिए देखिए यहाँ पर चार पार्ट में एग्जाम होगा, ठीक है। इस तरह से सारे पोस्ट का अलग अलग यहाँ पर दिया गया है सिलेबस, देख लीजिएगा, क्योंकि पोस्ट वाइज फ्रेंड्स बताना संभव नहीं है। How to apply, अप्लाई कैसे करना है, ये देखिए ये ऑनलाइन अप्लाई का वेबसाइट है, Navodaya dot gov dot in पर जाइएगा तो वहीं से आप कर सकते हैं। उसके अलावा कोई दूसरा मोड नहीं है अप्लाई करने का। फ़ी की बात करें तो Assistant कमिश्नर और Assistant कमिश्नर एडमिनिस्ट्रेटर के लिए पंद्रह सौ फीस है, फीमेल Staff Nurse के लिए बारह सौ, बाकी <coughs> इतने सारे पोस्ट के लिए एक हज़ार और यहाँ पर ये लास्ट वाला पोस्ट के लिए सात सौ पचास रुपये फीस रखा गया है, ठीक है। देख लीजिएगा फॉर्म भरने से पहले।
ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन शुरू है बारह जनवरी से शुरू है, लास्ट डेट दस फरवरी है, फीस जमा करने का लास्ट डेट दस फरवरी है और एग्ज़ाम को जो सीबीटी का जो डेट है वो नौ मार्च से ग्यारह मार्च के बीच में आप लोग को टेंटेटिव रखा गया है। एग्ज़ाम हो भी सकता है, बाकी आप लोग देखते रहिएगा, आप लोग का मेल हो जाएगा। इसमें जो है नेगेटिव मार्किंग भी है, आपको एक बटे फोर मार्क्स कटेगा अगर गलत लिखिएगा तो। फ्रेंड्स ज़बरदस्त Vacancy, बहुत ही बढ़िया Vacancy मैंने यहाँ पर आपको दे दी है। नोटिफिकेशन डाल दूँगा अपने Telegram Channel पर या जो इसका ऑफिशियल वेबसाइट वहाँ पर भी आपको मिल जाएगा। तो कुल इकतीस पेज में है। फॉर्म भरने से पहले एक बार फिर देख लीजिएगा, जो जो इंपॉर्टेंट था मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दे दिया है। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक, शेयर और SUBSCRIBE चैनल को जरूर कीजिए। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.